Hello friends, you are welcome in our YouTube channel physics Shiksha with Dheeraj. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसा कोर्स जो कि 12th के बाद आप कर सकते हैं। 12th के बाद बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में आप अपना कैरियर बना सकते हैं। तो इसके विषय में हम बात करेंगे कुछ फॉलोइंग पॉइंट्स के ऊपर। पहले हम इनकी, इसकी जानकारी देंगे, फिर कोर्सेज़ के बारे में देखेंगे कौन-कौन से कोर्स हैं जो कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में कर सकते हैं और क्या सैलरी मिलती है इस कोर्स को करने के बाद और इसे करने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, इनके बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूट्स कि जिन संस्थानों से हम इन कोर्सेज़ को कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। बायोमेडिकल साइंस। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग एक मल्टी डिसिप्लिनरी विषय है जिसमें आधारभूत चिकित्सा ज्ञान के साथ साथ शारीरिक संरचना का इस तरह अध्ययन किया जाता है ताकि मानव शरीर के क्रियाकलापों की अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त की जा सके। यकीनन बायोमेडिकल इंजीनियरिंग ऐसा करियर क्षेत्र है जिसमें समाज सेवा के साथ साथ बेहतर आय की संभावनाएँ भी हैं। वास्तव में बायोमेडिकल इंजीनियरिंग अपनी दक्षता का प्रयोग बायोलॉजी, मेडिसिन, फिजिक्स, गणित, इंजीनियरिंग, साइंस और कम्युनिकेशन के क्षेत्र में कर दुनिया को रहने लायक और बेहतर बनाने में कर रहे हैं। वर्तमान में बायोमेडिकल इंजीनियर को विज्ञान, चिकित्सा और गणित के क्षेत्र में समग्र रूप से काम करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। अपने इस ज्ञान का प्रयोग वह बायोलॉजिकल और गणित की समस्याओं के समाधान की दिशा में करता है। इस तरह से बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के क्षेत्र में करियर मानवता की सही अर्थों में सेवा भी कर रहे हैं। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत निम्नलिखित विद्याओं का अध्ययन किया जाता है। सेकंड पॉइंट था ना हमारा कोर्सेज, तो किन किन चीज़ों की स्टडी करते हैं हम देखते हैं। फर्स्ट, क्लिनिकल इंजीनियरिंग। इसमें क्या होता है, अस्पतालों में चिकित्सकीय उपकरणों का रिकॉर्ड रखना भी बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के दायरे में आता है। नेक्स्ट, बायोटेक्नोलॉजी। इसके अंतर्गत खास प्रयोजनों के लिए ऐसे यंत्रों का अध्ययन और विकास किया जाता है जो जीवित अंगों के साथ तारतम्य बैठा सकने में सक्षम हों। Next third point, bioinformatics. Medicine और बायोलॉजी से जुड़े आंकड़ों को जुटाने और उनको, उनकी विवेचना करने के लिए ज़रूरी कंप्यूटर टूल्स का विकास करने से यह क्षेत्र संबंधित है। बायोइन्फॉर्मेटिक्स अंतर्गत परिष्कृत तकनीक के जरिए जीन निर्धारण की जानकारी भी जुटाई जाती है। नेक्स्ट कोर्स है ऑर्थोपेडिक इंजीनियरिंग। ऑर्थोपेडिक इंजीनियरिंग के अंतर्गत हड्डियों, जोड़ों तथा मांसपेशियों की कार्यप्रणाली का अध्ययन कर कृत्रिम अंग बनाए जाते हैं।
नेक्स्ट कोर्स है बायो इंस्ट्रूमेंटेशन। इसके अंतर्गत विभिन्न बीमारियों की पहचान और फिर उपचार के लिए विभिन्न उपकरणों का विकास किया जाता है। इस विद्या के में पारंगत लोग सीटी स्कैनर, सोनोग्राफी मशीन तथा एक्सरे मशीन जैसे उपकरणों की ओर उन्नत बनाने की दिशा में कार्य करते हैं। नेक्स्ट कोर्स है जीनोमिक्स। इसके अंतर्गत जीनोम की मैपिंग, सीक्वेंसिंग का अध्ययन कराया जाता है। सामान्य या बीमार अवस्था में जीन्स कैसे काम करते हैं का अध्ययन भी इसमें शामिल है। इसकी बदौलत जांच, पहचान और बीमारी का उपचार भी किया जाता है। नेक्स्ट कोर्स है बायोमटेरियल्स। यह क्षेत्र जीवित कोशिकाओं और कृत्रिम पदार्थों से मटेरियल का निर्माण कर बीमार अंग को बदलने से संबंधित है। इस क्षेत्र में वास्तविक अंग की तरह काम करने वाले उपकरण बनाने को तरजीह दी जाती है। इसमें विशेषज्ञ प्रयोगशाला में कोशिकाओं और ऊतकों से अंग विकसित करने में सक्षम होते हैं। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत biomechanics, bio biofluids, biomaterial designing, artificial organ, computer and robotic engineering, medical imaging, diagnostic technique, regulatory issue और मेडिकल एथिक्स आदि विषयों की भी शिक्षा प्रदान की जाती है। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में स्नातक और स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम उपलब्ध हैं, means graduation and post graduation programs भी अवेलेबल हैं। आप संबंधित क्षेत्र में अतिरिक्त डिप्लोमा पाठ्यक्रम भी कर सकते हैं। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के स्नातक स्तर के पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए गणित या बायोलॉजी विषय समूह से कम से कम 55 परसेंट अंकों के साथ बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। मतलब 55 परसेंट मार्क्स के साथ आपको ट्वेल्थ क्वालिफाई होना ज़रूरी है। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के ग्रेजुएशन प्रोग्राम में प्रवेश लेने के लिए मींस ग्रेजुएशन प्रोग्राम जो है बायोमेडिकल इंजीनियरिंग का, उसमें एडमिशन के लिए आपको ट्वेल्थ क्लास में 55 परसेंट होना आवश्यक है, जबकि पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के लिए प्रवेश के लिए उसी कॉलेज या उसी यूनिवर्सिटी से उसी विषय में अच्छे अंकों के साथ ग्रेजुएशन पास होना ज़रूरी है। दूसरे कॉलेज या दूसरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा मीन्स एंट्रेंस एग्ज़ाम भी उत्तीर्ण करना आवश्यक है। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के प्रोग्राम्स में एडमिशन हेतु एडमि एक एंट्रेंस एग्ज़ाम में पास होने के लिए दसवीं तक की एन सी ई आर टी की बुक्स का आप अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि मोस्टली इसमें जो आता है वो N C E R T से ही आता है।
और सामान्य ज्ञान तथा हिंदी अंग्रेजी में भी आपको दक्ष होना आवश्यक है। तो आपको जीके और हिंदी इंग्लिश की भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। मैथमेटिक्स एंड बायोलॉजी के साथ केमिस्ट्री और फिजिक्स की भी पूरी तैयारी करनी चाहिए। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग का कोर्स कराने वाले सभी कॉलेज तथा यूनिवर्सिटी, मेडिकल रिसर्च सेंटरों, दवा उत्पादन संस्थानों तथा अस्पतालों से सतत संपर्क रखते हैं, जिनमें बायोमेडिकल इंजीनियरिंग के छात्रों को शोधकर्ता तथा सहायक चिकित्सक के रूप में काम करने के अवसर प्राप्त होते हैं। यह कोर्स करने के बाद मेडिकल रिसर्च संस्थान, शासकीय निकाय, हॉस्पिटल, कृत्रिम अंग बनाने वाले संस्थान तथा अध्यापन के क्षेत्र में करियर के अवसर हैं। विश्व के सबसे बड़े औद्योगिक क्षेत्र यानी हेल्थ केयर इंडस्ट्री को अच्छे मेडिकल इंजीनियर्स की सबसे अधिक तलाश रहती है। तो चलिए पढ़ते हैं कौन-कौन से ऐसे संस्थान हैं जहां से हम बायोमेडिकल इंजीनियरिंग कर सकते हैं। पहला संस्थान है All India Institute of Medical Science, New Delhi. दूसरा है आईआईटी दिल्ली। तीसरा है doctor B R Ambedkar Centre of Biomedical Research, Delhi University, Delhi. Fourth, Guru Jambheshwar University of Science and Technology, Hisar, जो कि हरियाणा में है। Fifth, Punjab Technical University, Jalandhar, Punjab में है ये। Six, seventh, Chhattisgarh Swami Vivekananda Technical University, Bhilai, Chhattisgarh में है। Eighth, School of Bio Sciences and Bio Engineering, IIT Powai, Mumbai में है। Ninth, IIT Kanpur. Tenth, Amity University, Noida. Eleventh, Institute of Technology Banaras Hindu Vishwavidyalaya, Varanasi. Twelfth, Jadavpur Vishwavidyalaya, Kolkata. Thirteenth, Biomedical Instrumentation Centre, Osmania Vishwavidyalaya, Hyderabad. Fourteen, Symbiosis School of biomedical Sciences, Pune. Fifteen, Padmashri doctor D Y Patil Vishwavidyalaya, Navi Mumbai. Sixteen, College of Engineering and Technology, Belgaum. Seventeen, Manipal Institute of Technology, Manipal. Thanks for watching our YouTube channel Physics Shiksha with Dheeraj. हम आपके लिए इसी प्रकार की वीडियो लाते रहेंगे और हमसे फिजिक्स नोट्स प्राप्त करने के लिए तथा अपने कैरियर की काउंसलिंग के लिए जुड़े रहिए हमारे YouTube channel physics Shiksha with Dheeraj के साथ। Thank you.